बड़ी बड़ी गोल्ड चोरियों पे कई वेब सीरीज बन चुकी है, कई सारी फिल्में बन चुकी है, लेकिन अब सोना चोरी का एक ऐसा मामला सामने आया है जिस पर आज तक फिल्म नहीं बनी है और जो मास्टरमाइंड है इस चोरी के, उन्होंने क्या कहानी रची है। ये चोरी किसी एक शख्स ने नहीं बल्कि 28 लोगों ने की है एक बैंक के साथ। क्या है ये चोरी की कहानी और कैसे 28 लोगों ने मिलकर बैंक को लूटा, जिस लूट का पता बैंक को दो साल बाद चला। ये मामला है झारखंड का। झारखंड के सराय ढेला एरिया के bank of india में ये लूट हुई। इस लूट में पाया गया कि 28 लोगों ने bank of india से gold loan लिए, gold loan की किश्तें नहीं चुकाई, ये सारे अकाउंट्स एनपी हो गए और उसके बाद जब बैंक ने नोटिस पे नोटिस भेजे तो भी लोगों ने अपनी किश्तें नहीं चुकाई, जिसके बाद बैंक ने फैसला किया कि इन लोगों ने जो सोना जमा करवाया है उस सोने की वैल्यू निकलवाएंगे और उस सोने को बेच के ये पैसे की रिकवरी की जाएगी। बैंक ने लॉकर्स खुलवाए, लॉकर्स में से लोगों ने जो सोना दिया था सिक्योरिटी के लिए, वो सोना इवैल्यूएट करवाने जब लगे बैंक वाले तो उनके होश उड़ गए, क्योंकि जितना भी सोना था वो सारा ही सोना नकली था। 28 लोगों ने इस बैंक से gold loan लिया था। ये लोन्स 2022 से जनवरी 2023 के बीच दिए गए थे और इन सभी लोगों में से किसी ने भी एक भी किश्त नहीं दी थी और इन 28 के 28 लोगों ने जो सोना बैंक में दिया था वो नकली दिया था। अब सवाल ये उठता है कि बैंक जब gold loan लेता है तो जो सोना सिक्योरिटी के रूप में लेता है उस सोने को टेस्ट करता है, उसकी प्योरिटी की चेकिंग करता है। तो इस केस में जो प्योरिटी चेक करने वाला व्यक्ति था बैंक का, वो भी इन 28 लोगों के साथ मिला हुआ था, इसीलिए उसने नकली सोने को भी अप्रूव करके इन सभी लोगों को loan दे दिया। 28 लोगों को दिए गए इस loan का पूरा अमाउंट है एक करोड़ चौबीस लाख और इन लोगों से जो सोना लिया गया था वो 3 किलो सोना था, जो कि पूरा का पूरा नकली निकला।